जी इसलाम लेकुम मैं हूँ आपका होस्ट अग्रेडियन अमीन लोदी और आज हम बात करेंगे प्रटाट आफ स्कैप के बारे में अलू की काली मता जैसे ही सप्पेंबर का महीना स्टार्ट होता है तो अलू की काश्टकार वो देखना शुरू कर देते हैं कि हमने इस प्रटाट है यह आलोगी में बहुत मुझार को किए क्यमिकल मार्किट में आ चुकियwno है इसको को मार्किटम को क्यिक एक बात से सब्सक्राइब करें। चांज हैं। आज हम बात करेंगे प्रोटाइटो स्कैप के बारे में के तरह कुछ तरह कुछ है। बैक्टेरिया की वज़े से होती है। बैक्टेरिया के नाम है स्टैप्रोमाइस स्कैपी। ही एक बीक्टेरिया जो के जमीन के अंदर ही मजूद होता है और वहां से ہी एक प्लांट से दूसरी प्लांट में या एक फसल से दूसरी फसल बंब मुंत्किल होता है और यह स्कैप का पार काईस्द्म है और अगर हम उसके फेवरेबल एंवायरूमेंट कर सकता है और करेगा भी ठीक है अगर हम इसके स्कैब्स की इलामात की बात करें तो यह सिर्फ तब हमें हम देखने को मिलती है जब हमें आ जो होता है आलू का वो बिल्कुल त्यार हो चुकत है नीचे जो है बिल्कुल आलू बन चुका तो इसमें क्या होता है कि हमारे आलू क कर दो किसे तरस इसको कॉन्टोल कैसे करते हैं क्यूंकि मैंने आपको बिता है यह जो बैक्टेरिया स्क्राइट कामेस सलाण के स्क्रीजिए के लिए खाय्प में थांपने ब। देखने के अंदर होंगे वो खतम हो जाएंगे और जैसे ही दो साल बाद आप दोबारा प्रटाटा लोगाएंगे तो उस पे आपको स्कैप देंखने को नहीं मिलेगा इसके बाद आप यह भी कर सकते हैं कि अगर जो किसी भी फील्ड का जो मुतासरा होता है मुतासरा बीच है अलू के वपर आपको स्कैप की अलामा नजर आ रही है उसको आप एज बीच इस्तमाल ना करें और उसके बाद तीसरी जो है चीज है वो है कि आपको सीड्रीट्रीट्मेंट कर ली है जिसमें आपने बैक्टेरिसाइड भी यूज़ किया यूज़ किया ये की पी एच को कम रखें ताकि यह जो जड़ासीम है यह इसमें एक्टिव ना हो सकी सबसे जो अच्छा कंडूल है वो है क्राप रूडेशन का जो मैंने आपको पहले नंबर पे बताया था जिसे आज जड़ासीम में मुकमल तोर पर तलफ हो सकते हैं बाकी जो मैंने आपको ब सब्सक्राप रूटेशन एफ जी शुक्रिया